अखाड़ा में आपका एक बार फिर से स्वागत है और अब बात करते हैं इनकम टैक्स के शिकंजे में सितारों की। टैक्स चोरी मामले में फिल्म सितारों पर Income Tax department का शिकंजा कसता जा रहा है। आयकर विभाग की छापेमारी दूसरे दिन भी जारी है। थोड़ी देर पहले आयकर विभाग के दो अधिकारी फिल्म डायरेक्टर अनुराग कश्यप के घर में घर से निकले हैं, जबकि कुछ अधिकारी अभी भी वहां मौजूद हैं। इससे पहले अनुराग कश्यप, विकास बहल और तापसी पन्नू के घर और दफ्तर पर आयकर विभाग ने देर शाम तक छापेमारी की और फैंटम फिल्म से जुड़े दस्तावेजों की पड़ताल भी की। इसके अलावा KRI टैलेंट मैनेजमेंट कंपनी और उसके दफ्तरों में भी आयकर विभाग के छापे पड़े। ये कंपनी तापसी पन्नू के कामकाज को संभालती है। इसके अलावा आयकर विभाग के अधिकारियों ने अनुराग कश्यप और तापसी पन्नू से पूछताछ भी की। दोनों ने दोनों से ये पूछताछ पुणे के एक होटल में हुई, जहां अधिकारियों ने उनसे टैक्स चोरी मामले से संबंधित कई सवाल जवाब किए। शूटिंग के सिलसिले में फिलहाल अनुराग कश्यप और तापसी पन्नू पुणे में हैं। वहीं आयकर विभाग सूत्रों के मुताबिक छापे के दौरान कई इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस और दस्तावेजों की जांच की गई है। टीम ने अब तक कुछ इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस अपने कब्जे में भी लिए हैं, जिसमें से एक तापसी पन्नू का लैपटॉप भी बताया जा रहा है। आयकर विभाग के अधिकारियों ने तापसी पन्नू और अनुराग कश्यप का लैपटॉप जब्त कर लिया है। दोनों के दोनों के सभी फोन भी अधिकारियों ने ले लिए हैं। इसके अलावा कई इलेक्ट्रॉनिक सामान भी कब्जे में ले लिए हैं, जिनकी अब जांच की जाएगी। इसके अलावा आयकर विभाग का दावा है कि छापेमारी के दौरान कई अहम दस्तावेज भी बरामद किए गए हैं। अखाड़ा में हम ये भी बता दें कि PR agency Kwan talent management के दफ्तर में भी इनकम टैक्स की छापेमारी हुई है। मधु मंटेना की कंपनी क्वान के दफ्तर पर भी आयकर विभाग ने छापेमारी की। टैक्स चोरी के आरोप में यह छापेमारी की गई है। क्वान के चार अकाउंट सील भी किए गए हैं। Kwan talent management company film industry की कई बड़ी सेलिब्रिटीज का पीआर देखती है। सूत्रों के मुताबिक इनकम टैक्स की जांच कई और बड़ी सेलिब्रिटीज तक भी पहुंच सकती है। पारस धामा और विवेक गुप्ता हमारे साथ जुड़ रहे हैं। विवेक गुप्ता, अभी विवेक सबसे पहले तो latest बताइए कि ये दूसरे दिन भी अगर पड़ताल चल रही है तो जरूर इनकम टैक्स अधिकारियों के हाथ यानी आयकर विभाग के हाथ कुछ तो लगा होगा। फिलहाल अभी बता रहे हैं कि अनुराग कश्यप के घर पर अभी भी कुछ अधिकारी मौजूद हैं। किस तरह की पड़ताल हो रही है?
हाँ बिल्कुल ठीक आनंद, आपने देखिए जो नियम होता है कि एक बार जो इनकम टैक्स की जो रेट शुरू होती है, जब तक वो पूरी रेट खत्म नहीं होती है तब तक वहां से अधिकारी घर से बाहर नहीं निकलते हैं। हालांकि जो शिफ्ट होती है, जो IT team की जो टीम होती है वो शिफ्ट चेंज होती है। मेरे पीछे आप देख सकते हैं कि जो कौन टेलीकॉम जो कौन टैलेंट एजेंसी का, वहां से ये छापा कल सुबह छह बजे जारी है और अभी भी ये छापेमारी इस ऑफिस में चल रही है। आपको बताएंगे चार इनकम टैक्स के ऑफिसर हैं, उनके साथ साथ मुंबई पुलिस के दो अधिकारी हैं, वो इसी इमारत की दूसरी मंजिल पर पूरी तरह जो कल सुबह छह बजे से छापेमारी हो रही है वो अभी भी यहाँ पर चल रही है। साथ ही साथ anurag kashyap के घर भी छापेमारी हो रही है और जो taapsee pannu की जो मैनेजमेंट कंपनी है के आर आई, वहां पर भी पूरी तरह छापेमारी हो रही है। अपने आपको और अपने दर्शकों को समझाना चाहूंगा कि ये पूरा मामला क्या है, किस क्यों इनकम टैक्स की जो है ये छापेमारी चल रही है।
हम्म जी।
2010 से लेकर 2018 तक फैंटम कंपनी बनती है और फैंटम कंपनी 2010 से लेकर 2018 तक जितनी भी बड़े इसके बैनर में तले जो भी फिल्में बनाई जाती है उसमें काफी कमाई होती है। कमाई होने के बाद फैंटम कंपनी इसका जो टैक्स है वो काफी कम भरती है। आठ साल में फैंटम कंपनी ने कई मूवी बनाई जिसमें taapsee pannu भी उस मूवी में उनका किरदार भी रहा। इसी वजह से taapsee pannu भी इनकम टैक्स के रडार पर हैं। इन आठ सालों में इनकम टैक्स का कहना है कि फैंटम कंपनी ने कमाई तो बहुत की लेकिन इनकम टैक्स भरा है काफी कम, जिसको लेकर 2018 से लेकर 2020 तक बाकायदा इन्हें नोटिस भेजा गया। नोटिस भेजने के बाद जब ये स्क्रूटनी में आए, स्क्रूटनी में होने के बाद 2021 में इनके यहाँ छापेमारी शुरू की गई। ये जो 2018 में फैंटम कंपनी पूरी तरह से डिसॉल्व हो चुकी थी, चार जो पार्टनर थे वो पूरी तरह से अलग हो चुके थे। जो नई कंपनी बनी है उनके ऊपर इनकम टैक्स का कोई लेना देना नहीं है। इनकम टैक्स सिर्फ और सिर्फ फैंटम कंपनी जो 2010 से लेकर 2018 के बीच में जो उन्होंने कमाई की है, जो टैक्स भरे हैं, उसकी जांच कर रही है।
जी।
इन आठ सालों में पता चला कि इनकम टैक्स की जो टैक्स इवेशन यानी कि टैक्स चोरी का मामला है, इसी वजह से अब ये पूरी छापेमारी की जा रही है। anurag kashyap, taapsee pannu, Kwan talent agency, K R I talent agency, अब
तो यानी तो यानी आपका यह कहना है, आपका यह कहना है कि जो anurag kashyap और vikas bahl, मधु मंटेना और विक्रम मोटवाने की एक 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 जोड़ी बनी थी, इन सब को मिलाकर जो फैंटम फिल्म्स बनी थी उसके पिछले तो आठ साल 2010 से 2018 के बीच जो हुआ है उस पर उसको खंगाल रही है आयकर विभाग। इससे पहले कि हम वापस मुंबई जाएं और पारस धामा से बात करें जो anurag kashyap के घर के बाहर हैं, बड़ी खबर बंगाल से आ रही है। जरा जल्दी से आपको बता दें कि बंगाल में एक बंगाल चुनाव से जुड़ी बड़ी खबर आ रही है। News18 India की आशिका सिंह की यह खबर है कि पश्चिम बंगाल में कांग्रेस, लेफ्ट और फुरफुरा शरीफ दरगाह के पीरजादा अब्बास सिद्दीकी की पार्टी आईएसएफ के बीच सीटों पर बात बनती नजर आ रही है। फिलहाल सूत्रों के हवाले से खबर यह है कि लेफ्ट एक सौ चौवन सीटों में, कांग्रेस बानवे सीटों में और आईएसएफ सैंतीस सीटों पर चुनाव लड़ सकती है। तो आ, आशिका सिंह जुड़ रही हैं फोन लाइन पर। आशिका, लेकिन इस अगर इसको देखा जाए तो क्या फुरफुरा शरीफ की जो डिमांड थी छह सीटों की नॉर्थ बंगाल में, उसको पूरा किया जा रहा है? क्योंकि कांग्रेस अपनी सीटों को छोड़ती हुई नजर नहीं आ रही।
नहीं देखिए, वहां पर अब भी पेच फंसा हुआ है और नॉर्थ बंगाल की जो बात है, आईएसएफ का ये कहना है कि कोई भी छह सीटें दे दीजिए जिस पर आप लड़ना नहीं चाहते हैं। हालांकि दक्षिण बंगाल में जो सीटें कांग्रेस छोड़ रहा है आईएसएफ के लिए, उससे काफी हद तक संतुष्ट हैं अब्बास सिद्दीकी, जिसके वजह से वो अब ये जो गठबंधन है आगे साकार होता हुआ नजर आ रहा है। मैं आपको ये भी बता दूं कि ये जो वाम फ्रंट है, 130 सीटें करीब सीपीआईएम, सीपीआई को 9, फॉरवर्ड ब्लॉक को 15 और आरएसपी को 11 दिया जा रहा है।
हम्म।
तो ये रहा लेफ्ट फ्रंट का कोटा, करीब बयानवे सीटें ऐसी है जिस पर कांग्रेस अपनी ताल ठोकेगी और बाकी आईएसएफ को दिया जा रहा है।
लेकिन अगर यह अगर इन आंकड़ों को देखें आशिका, तो एक सौ चौवन जमा बानवे जमा सैंतीस तो फिर दो सौ तिरासी हुए, तो ग्यारह सीटें अभी भी खुली हैं।
आईएसएफ बिल्कुल 11 सीटें अभी भी खुली हैं, उन पर चर्चा हो रही है कि कौन कहां से लड़ेगा। तो लगभग अब जो है ये यूनाइटेड अलायंस जिसको नाम दिया जा रहा था वो कहीं ना कहीं साकार होता हुआ नजर आ रहा है और संभव है कि जो 11 सीटें हैं जिन पर पेच फंसा है ये भी जल्द ही मीटिंग के जरिए इस पर भी समझौता हो जाएगा।
तो आप कह रही हैं कि कहीं ना कहीं समझौता होता नजर आ रहा है, लेकिन उधर से खबर ये आ रही है कि अब्बास सिद्दीकी और आईएसएफ जो है कम से कम बयालीस से तिरतालीस सीटों पर वो लड़ना ही चाहते हैं, तो यानी कम से कम फिर से पांच या छह सीटें उन्हें और चाहिए, और ये वही छह सीटें हैं जिन पर कांग्रेस अपने अपनी जगह छोड़ने को अभी तैयार नहीं है। देखते हैं कैसा विकल्प निकलता है, क्या होता है। आशिका, धन्यवाद इस अपडेट के लिए। वापस घूम के चलते हैं बंबई और बात मुंबई और बात करते हैं आईटी और आयकर विभाग के छापे पर। पारस धामा हमारे साथ anurag kashyap के घर के बाहर से हैं, जहां अधिकारी अभी भी मौजूद हैं। शिफ्ट भले ही चेंज हुई हो, लेकिन सर्च जो है वो अभी तक खत्म नहीं हुआ। और ये बात जरूरी है कि ये हाल फिलहाल की टैक्स चोरी नहीं है। पिछले आठ सालों में यानी कि 2010 से लेकर 2018 के बीच में जो टैक्स इवेजन हुआ है, उस पर जो 2018 को 2018 में फैंटम फिल्म्स को नोटिस भेजा गया था, उनसे सफाई मांगी गई थी, उसकी प्रक्रिया के अंतर्गत अब 2021 में ये छापेमारी हो रही है। तो 2010 से लेकर 2018 के रिकॉर्ड्स खंगाले जा रहे हैं पारस।
आनंद, पहले आपको एक चीज़ बता दें कि ये जो पूरा मामला है, 20 दिन पहले आईटी ने जो, जो फैंटम फिल्म्स के जितने भी डायरेक्टर्स हैं, प्रोड्यूसर्स हैं या सीईओ हैं, उनको इस बारे में बातचीत करने के लिए उनको ऑलरेडी समन किया हुआ था। मगर जब उनसे जब बात की गई तो उन्होंने ये कहा कि जो फैंटम फिल्म्स है वो 2018 में डिसॉल्व हो चुकी है, अब उनका उस चीज़ से कोई लेना देना नहीं है। तब उसके बाद ये सारी रेड जो है वो कंडक्ट की गई, क्योंकि आईटी को इन सारों के जवाब से सेटिस्फैक्शन नहीं मिला। जब सेटिस्फैक्शन नहीं मिला तब जाके आईटी विभाग ने इन सारे लोगों के घर पे और दफ्तरों पे रेड की, जहां anurag kashyap के घर पे कल सुबह छह बजे से जो आईटी की टीम आई हुई थी वो अभी तक घर के अंदर ही है। भले जैसे ही सहयोगी जो है विवेक गुप्ता ने बताया कि आईटी की रेड तब तक खत्म नहीं होती है और जब खत्म होती है तब सब निकल जाते हैं, सिर्फ शिफ्ट चेंज होती है। भले शिफ्ट चेंज हो गई है मगर अभी भी इसी इसी घर में जो है आईटी के लोग मौजूद हैं।
हम्म।
कुछ ही देर पहले दो अधिकारी यहाँ से निकले हैं, मगर अभी भी कुछ अधिकारी इस घर में मौजूद हैं। इसी बिल्डिंग के आठवें फ्लोर पे anurag kashyap का घर है और अभी भी अंदर तहकीकात जो है वो चल रही है। अभी भी सवाल जवाब जो है अंदर कागजात खंगाल रही हैं, सारी चीज जो है वो पूरी तरीके से देख रही है आईटी की टीम।
जी।
और साथ ही जो है ये पूरा 2018 में जब ये चीज़ रिजॉल्व हुई थी फैंटम फिल्म्स, उसके बाद जो है आईटी को ये शक है कि जितने भी पैसे कमाए थे उसका प्रॉफिट या फिर उसका टैक्स जो है वो सरकार को नहीं दिया गया और नहीं देने के बाद जो है इन सब चार पार्टनर्स ने जो है अपना अलग से इंडिविजुअल जो है फिल्म प्रोडक्शन हाउस शुरू किया और वो सारे पैसे उसी में इन्वेस्ट किए गए हैं।
हम्म। जी।
इसी संदर्भ में जो है आईटी इस पूरे चीज़ को तहकीकात कर रही है। आनंद।
तो यानी कि जो कौन के बैकर हैं मधु मंटेना, विक्रमादित्य मोटवाने और विकास बहल और anurag kashyap, इन इस चौकड़ी ने फैंटम फिल्म्स शुरू की थी। अब फिर वो फिर डिसॉल्व हो गई जब विकास बहल पर कई सारे आरोप लगे थे, और जब वो डिसॉल्व हुआ तब तक यानी 2010 से 2018 के बीच में इनकी जो कमाई थी उस कमाई को कैसे बांटा गया, क्या उसका उस पर टैक्स की चोरी की गई, taapsee pannu कैसे इस घेरे में आती हैं, वो भी हम जरा विवेक गुप्ता से पूछेंगे। लेकिन उससे पहले आपको ये बता दें कि इस पर सियासी बवाल भी जारी है और इसे लेकर मुहावरा वार भी शुरू हो चुका है। पहले राहुल गांधी ने तीन मुहावरों के जरिए आयकर विभाग की छापेमारी को लेकर केंद्र सरकार पर निशाना साधा। उन्होंने ट्वीट कर कुछ मुहावरे शेयर किए और कहा कि केंद्र सरकार आयकर विभाग और ईडी और सीबीआई की उंगलियों को, को ईडी ईडी और सीबीआई को अपनी उंगलियों पर नचाती है। केंद्रीय मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने राहुल के ट्वीट का जवाब उन्हीं के अंदाज में दे डाला। जावड़ेकर ने भी तीन मुहावरों के जरिए जवाब दिया। अब आपको दिखाते हैं कि राहुल गांधी ने पहले क्या ट्वीट किया था। राहुल गांधी ने पहला मुहावरा लिखा, उन्होंने लिखा उंगलियों पर नचाना। केंद्र सरकार आईटी डिपार्टमेंट ईडी सीबीआई के साथ यही करती है। दूसरा मुहावरा उन्होंने लिखा भीगी बिल्ली बनना, केंद्र सरकार के सामने मित्र मीडिया। तीसरा मुहावरा उन्होंने लिखा खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे, जैसे केंद्र सरकार किसान समर्थकों पर रेड कराती है। अब पलटवार प्रकाश जावड़ेकर जी का, उन्होंने इसी अंदाज में राहुल पर पलटवार किया। उन्होंने कहा इमरजेंसी की याद दिलाई। जावड़ेकर जी ने भी तीन मुहावरों के जरिए जवाब दिया। उन्होंने लिखा राहुल गांधी इन मुहावरों को याद कीजिए, सौ चूहे खाकर बिल्ली हज को चली। आपातकाल में मीडिया की आजादी पर अंकुश लगाने वाली कांग्रेस का मीडिया की आजादी पर ज्ञान देना, उंगली पर गिने जाना, गिने जा सकना, कांग्रेस की मौजूदा स्थिति और चुनाव में स्थिति। रंगा सियार, यह तीसरा मुहावरा। सबसे सांप्रदायिक पार्टी, सेक्युलरिज्म का ढोंग करती एक परिवार की पार्टी अब लोकतंत्र बढ़ा रही है। अब राहुल गांधी के आरोपों पर शाहनवाज हुसैन ने पलटवार किया। बीजेपी नेता के मुताबिक राहुल दूर राहुल को दूसरे की गल, दूसरे में गलती निकालने के बजाय अपनी पार्टी की कमियां जो हैं और खामियां जो हैं वो देखनी चाहिए।